नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज के इस video mein aapko बताने वाला हूं कि अगर आप फेसबुक चलाते हैं, फेसबुक पर अगर आप कोई पेज बनाए हुए हैं और पेज पर अगर आप वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, रील्स अपलोड कर रहे हैं, बट आपका फेसबुक पर रील्स और वीडियोस आपका वायरल नहीं हो रहा है और आपका पेज ग्रो नहीं हो पा रहा है, तो इस video mein aapko यही बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फेसबुक पेज को ग्रो कर सकते हैं। मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स यहां पर बताऊंगा। तीन इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा जिससे फॉलो करके आप अपने फेसबुक पेज को ग्रो करा सकते हैं। साथ ही आप अपने फेसबुक पेज को मोनेटाइज करके आप पैसे कमा सकते हैं। वीडियो में बने रहिएगा, मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं कि कैसे आप मेरे बताए गए स्टेप्स को फॉलो करके आप अपने फेसबुक पेज को आप ग्रो करा सकते हैं। साथ ही आप जितने भी वीडियोस अपलोड करेंगे आपका वीडियो वायरल होगा और बहुत ही अच्छी ट्रैफिक आपको मिलेगी। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे कंटेंट लेके आता रहता हूं। तो फेसबुक पेज की कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स क्या हैं, उसके लिए आपको फेसबुक पेज पे चले जाना है। आपका फेसबुक अपडेटेड होना चाहिए। अपडेट कर लेने के बाद मैं आपको जो स्टेप बताने जा रहा हूँ वो स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। आपको अपने फेसबुक पेज पे आ जाना है फेसबुक के। उसके बाद आपको थ्री लाइंस पे क्लिक करना है। थ्री लाइंस पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर your shorts के अंदर आपका पेज आ जाएगा। आप यहाँ से जिस भी पेज पे सेटअप करना चाहते हो आपको यहाँ से स्विच कर लेना है। उसके बाद स्विच करने के बाद ऑल शॉर्ट्स के अंदर देखिए यहाँ पर आपको प्रोफेशनल डैशबोर्ड का ऑप्शन मिल रहा है। प्रोफेशनल डैशबोर्ड पे आप जैसे टाइप करोगे आपके पेज का पूरा परफॉर्मेंस यहाँ पर आ जाएगा। फेसबुक पेज पे आपकी परफॉर्मेंस क्या है प्रोफेशनल डैशबोर्ड में आपका यहाँ पर दिख जाएगा। 28 डेज़ का यहाँ पर दिखाता है और नवंबर दिसंबर देखिए एक महीने पहले का भी दिखाएगा। पूरा यहाँ पर 28 डेज़ का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि आपके पेज की परफॉर्मेंस क्या है। सी मोर इनसाइट्स पे आप क्लिक करके देख सकते हो कि आपका पीपल रीच्ड कितना है, इंगेजमेंट कितना है आपका। यहाँ पर सेवन डेज़ का यहाँ पर दिखा रहा है। आप इसे यहाँ से मैनुअली आप फोर्टीन डेज़ ट्वेंटी एट डेज़ का भी कर सकते हो। आप यहाँ पर आप देख सकते हो इंगेजमेंट दिखा रहा है, फॉलोअर्स दिखा रहा है, कितने फॉलोअर्स आए हैं, वन मिनट में वन मिनट का वीडियो आपका कितना चला है, कितने व्यूज़ आए हैं। और यहाँ पर देख सकते हो आप पूरा अपने अकॉर्डिंग यहाँ से देख सकते हो आप। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेटिंग्स की बात आती है तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा, जो कि बहुत से वीडियोस आप यूट्यूब पर देखते हो बट आपको नहीं मिल पाता है सोल्यूशन और अच्छी सेटिंग्स वो आपको नहीं बताते हैं जिससे आप अपने फेसबुक पेज को ग्रो कर सकें। तो बट मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि कैसे आप सेटिंग्स करके, सीक्रेट सेटिंग्स कुछ रहती हैं यहाँ पर, आप कैसे उसे फॉलो करके आप अपने फेसबुक को ग्रो कर सकते हैं।
या क्या करना है, आपको नीचे जाना है। नीचे जाने पे प्लेटफॉर्म टूल्स, प्लेटफॉर्म टूल्स के नीचे देखिए यहाँ पर आपको मिल जाएगा help and guidance. Help and guidance में आपको set your page up for success, देखिए set your page up for success, यही राज छुपा हुआ है, सारी सेटिंग्स यहीं पे रहती हैं। यहीं पर मैं आपको बताने वाला हूँ तीन ऐसी सेटिंग्स जिसे फॉलो करके आप अपने फेसबुक पेज को ग्रो करा सकते हैं। तो पहली सेटिंग क्या है, यहाँ पर आपको दिख रहा है finish setting up your page, tell people more about, मेरा नाम है फेसबुक पेज का Pandey hacks, and how they can connect with you, कैसे आपके जो फ्रेंड हैं वो फॉलोअर्स में कैसे कनेक्ट होंगे या आपके फॉलोअर्स इंक्रीज कैसे होंगे। उसके बाद जब आपके फॉलोअर्स इंक्रीज होंगे ऑटोमेटिकली आपका वीडियो, आपका रील्स ग्रो करेगा और उससे बहुत सारा पैसे आप कमा सकते हैं मोनेटाइज करा के। तो मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना है। पहली सेटिंग क्या है, हेल्प पीपल फाइंड you. यहाँ पर देखिए पहला, देखिए आपको मैं तीन सेटिंग दिखा देता हूँ, एक सेटिंग, दूसरी सेटिंग और तीसरी सेटिंग। यहाँ पर तीन सेटिंग ऐसी हैं जो आपको करना है। पहली सेटिंग में आपको क्या करना है, अपडेट your location. अगर आप अपने लोकेशन को अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपने लोकेशन को ऐड अपडेट कर सकते हैं। आप अपने लोकेशन, जैसे इंडिया में आप हैं तो इंडिया, यूएस में आप हैं तो यूएस आप कंट्री यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं, सिटी अपडेट कर सकते हैं आप इस तरह। सेकंड ऑप्शन क्या है, लिंक your website, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपका अगर यूट्यूब चैनल है तो आपको यहाँ से अपने यूट्यूब चैनल का लिंक ऐड कर लेना है। सोशल मीडिया जैसे इंस्टाग्राम और ट्विटर हो गया, आपको यहाँ से ऐड कर लेना है। दूसरा क्या होता है दोस्तों, ऐड your business our, आप अपने बिजनेस our को यहाँ से ऐड कर सकते हो, ऑलवेज ओपन रखना है आपको। और तीसरा सेटिंग क्या है यहाँ पर, add your phone number, phone number भी आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद दूसरी सेटिंग यहाँ पर जो आती है कनेक्ट विद your audience. यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है, मैं आपको दिखाता हूँ, लिस्ट your contact preferences. यहाँ से आप क्लिक करके आपके जो फेसबुक के फ्रेंड्स हैं उन्हें फॉलोअर्स में आप कन्वर्ट कर सकते हो। बट यहाँ पर जो सेकंड वाला ये ऑप्शन आपको दिख रहा है ऐड एन एक्शन बटन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहीं पर राज छुपा हुआ है, आपके फेसबुक पेज का ग्रो नहीं हो पा रहा है, इसीलिए आपको ऐड एन एक्शन बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेटअप करना है। जैसे कि आपका अगर देखिए यहाँ पर आपको लिंक your group और ऐप, यहाँ पर वॉच नाउ पे मैंने किया हुआ है, आपको भी वॉच नाउ पे कर लेना है। अगर आप यूट्यूब क्रिएटर हो, यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड करते हो, फेसबुक पे वीडियो अपलोड करते हो, तो आपको यहाँ से वॉच नाउ पे कर लेना है। इसे वॉच नाउ पे कर लोगे तो वॉच नाउ ये आपका वहाँ पर ऐड बटन आपका दिख जाएगा। जैसे लाइक का जो बटन रहता है वहाँ पर वॉच नाउ का आ जाएगा। वॉच वॉच now पे जैसे आपके ऑडियंस क्लिक करेंगे डायरेक्टली आपके चैनल पे चले जाएंगे और वहां से आप विजिट करके आपके फ्रेंड जो है, आपके ऑडियंस, वो आपके चैनल को देख पाएंगे, आपके वीडियो को देख पाएंगे। तो आपको इसे वॉच now पे ही रखना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आप अपने जो आपका यूट्यूब चैनल है उसका वेबसाइट आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। ऐड करने के बाद आपको सेव कर देना है। सेव करोगे, मैंने सेव किया हुआ है ऑलरेडी, आप देख सकते हो मैंने सेव किया हुआ है। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पर क्या है, invite friend you like your page. यहाँ से आप अपने फ्रेंड को इनवाइट भी कर सकते हो, आपके जो फ्रेंड्स हैं उन्हें फॉलोअर्स में कन्वर्ट कर सकते हो यहाँ से। उसके बाद दूसरा सेटिंग क्या रहता है यहाँ पर, राइट अ welcome post. आप अपने ऑडियंस के लिए जो भी आपके फॉलोअर्स हुए हैं उन्हें आप welcome post भी आप कर सकते हो यहाँ से। और लास्ट और बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग क्या होती है, आप यहाँ पर अपने प्रोफाइल को अपडेट कर लो, कवर को अपडेट कर लो और यहाँ पर अपने बायो को आप ऐड कर सकते हो, लिख सकते हो यहाँ पर बायो अपना लिख सकते हो कि आप टेक्निकल वीडियोज़ अपलोड करते हो, आपका ये चैनल है, आपका यूट्यूब पर चैनल है, आपका फेसबुक पे चैनल है, आप वीडियोस अपलोड करो, पूरा आप यहाँ पर बात ना लिख सकते हो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स थी जो मैंने आपको बताया। उम्मीद है आप ये सेटिंग करके आप अपने फेसबुक पेज को ग्रो कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को मेरे लाइक करें और मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब करें। Thank you so much दोस्तों।